फिर प्रधानमंत्री जी को एम्बुश आपका सफल नहीं हुआ। ये हंड्रेड परसेंट एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर है। पुल के ऊपर, एक पुल के ऊपर एक वीआईपी की गाड़ी रोक लो और फंसा लो उसको, फंसा लो उसको, और इतनी देर रुकवाई रखो, फंसा फंसे रहो, इससे बड़ा खतरनाक और क्या हो सकता है? ये तो एम्बुश, इसको कहते हैं एम्बुश होना। इस मैं समझती हूँ प्रधान हम इस देश की एक ज़बरदस्त असैसिनेशन से बच गया, बाल बाल बच गया, क्योंकि प्रधानमंत्री जी इतनी देर पुल पर रहे, पुल के नीचे कुछ भी आप एटम बम कर सकते थे, टाइम बम कर सकते थे, रिमोट कंट्रोल से भी बम चला सकते थे, सरहद के बाहर से भी रिमोट करा, अब ज्यादा दूर नहीं थे। मैं समझती हूँ हम बाल बाल ये देश बच गया, अपने नंबर वन पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव को की हत्या से बच गया। क्यों बच गया? शायद उनकी उम्र थी, लेकिन प्रशासन की फेलियर्स में कोई कमी नहीं रही, क्योंकि मैं बार बार देखती थी डीजीपी कहाँ है, चीफ सेक्रेटरी कहाँ है, होम सेक्रेटरी कहाँ है, कलेक्टर कहाँ है, डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट कहाँ है, सारे सीनियर अफसर कहाँ हैं। इतने सारे मेडल लगा के, इतने सारे मेडल लगा के डीजीपी जाके सैल्यूट करते हैं प्रधानमंत्री जी को, मौका ढूंढते हैं, फोटो उतरेगी प्रधानमंत्री जी के साथ। हर सीनियर ऑफिसर ढूंढता है मेरी प्रधानमंत्री जी से फोटो उतरेगी। ये कहाँ है? क्या इनको नहीं चाहिए थी फोटो? वो क्या उनकी वो, इसका मतलब मैं समझ समझती हूँ उनको जवाब देना पड़ेगा। वो एब्सेंट क्यों है? बीमार हो, अस्पताल में हो, अस्पताल में हो, अगर अस्पताल में तो तुम ड्यूटी पर क्यों नहीं? You were absent on duty, it's negligence of duty, it's, it's criminal negligence, क्योंकि आपने अपने आपने कर्तव्य से आप भाग गए। नाउ सवाल ये उठता है, क्या आपको कहा गया था एब्सेंट हो? आपको आदेश दिया गया था कि आप मत जाना? क्यों नहीं जाना? मैं पूछूं क्यों नहीं जाना? नहीं जरूरी नहीं जाने की, क्यों जरूरत? प्रधानमंत्री जी आ रहे हैं तो क्या प्रेसिडेंट भी आए हैं पंजाब में? जहां एक डीजीपी उधर गया और एक प्रधानमंत्री जी के पास गया, तो मैं मानती हूं डीजीपी दो नहीं हो सकते, चीफ सेक्रेटरी दो नहीं हो सकते, अभी तो एक ही है, सिर्फ प्रधानमंत्री जी आए हैं। क्या आप, आपके पास इतना समय नहीं कि उनको भी जाके मिले? और आपकी तो ड्यूटी है, प्रोटोकॉल है कि चीफ, जब प्रधानमंत्री जी आए तो chief secretary, DGP, collector, SP सारे होते हैं। एसपी तो ड्यूटी पे होता है, सड़क देखता रहता है, एसपी सड़क चलाता रहता है, डीआईजी सड़क चलाता रहता है, ये सीनियर्स सड़क चला के देख के प्रधानमंत्री जी को रिसीव करते हैं। आपने इज्जत और मान क्यों नहीं दिया हमारे नंबर वन पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव को? ये देश का मान था, ये एक व्यक्ति का मान नहीं है। तो मेरा समझती हूँ कि बहुत बड़ा एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर है पब्लिक ऑफिशियल्स का, जिसका मैंने नाम लिया, और इनको जवाबदेही ये बताना पड़ेगा कि गैर हाजिर क्यों थे, क्योंकि आपको शायद पता था कि वह पुल पे फंसेंगे और नीचे से कुछ गड़बड़ कर देंगे और फिर रोते रहेंगे, ड्रामे करते रहेंगे, जुडिशियल इंक्वायरी होती रहेगी कि किसने किया असैसिनेट, और फिर कह सकते सरहद पार से, तो आप तो बच गए। ये एक्सेप्टेबल नहीं है। ये जो जो एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर हुआ है, पॉलिटिकल फेलियर अलग है, क्योंकि home minister of the state, home chief secretary, chief minister of the state, उनका इक्वल कर्तव्य बनता है। वो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव, उनको पॉलिटिकल जवाबदेही देनी पड़ेगी। इस जवाबदेही से कोई नहीं बच सकता। और इसको पंजाबियत से मत लिंक करिए। पंजाब तो सेवा भाव का है। कोविड में जो पंजाबियों ने सेवा की, हर सिख ने अपनी जान को दाव में रख के ऑक्सीजन पहुंचाई, खाना पहुंचाया, अस्पताल खोले, डिस्पेंसरी खोले। आपको पता है कई मेरे रिश्तेदार कह, मुझे फ़ोन करके कहते हैं मेरा बेटा तो अब सिख बनेगा, क्योंकि वो समझता है इस कौम से ज़्यादा दानी कोई हो ही नहीं सकता। तो हमको अपनी रेपुटेशन को ख़राब नहीं करना। हम जो हैं वो रहेंगे, बहादुर भी रहेंगे, दानी भी रहेंगे, सेवक भी रहेंगे, भक्त भी रहेंगे, लेकिन ऐसे नहीं करतूत करते जहां अपने देश को ही आप काट दें, आप देश को ही आधा कर दें, ऐसा नहीं है। ये हमारी पंजाबियत नहीं है।
मैम, इसमें तर्क है जो प्रशासन का वहां से तर्क है कि एसपीजी जो है वो पूरा फाइनलाइज करती है और एसपीजी ही जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती है सब हर चीज की।
एसपीजी हिलती भी नहीं है पंजाब, एक डिपार्टमेंट स्टेट इतना चूक नहीं हिलती, मूव नहीं करती जब तक उसको स्टेट क्लियरेंस ना मिले। और स्टेट क्लियरेंस मिलता है डीजीपी से। क्या डीजीपी ने क्लियरेंस दी? तो झूठी दी, फिर तो जवाब दो। इसका मतलब अगर तुमने झूठी दी, तुम तो हाजिर भी नहीं हो। अगर आपने क्लियरेंस दे दी, वो लॉग होनी चाहिए, तो झूठी है तो इसका मतलब और जवाब दे, इसका मतलब आप साबित है कि आप फंसो, आप हमारे पास प्लान है उड़ो और बम बजो, ये नहीं है, ये नहीं। एसपीजी नहीं हिलती बिना स्टेट पुलिस की क्लियरेंस के।
तो मैम, रिस्पॉन्सिबिलिटी किस तरह से तय की जानी चाहिए और क्या एक्शंस होते हैं,
रिस्पॉन्सिबिलिटी साफ साफ है। एक तो पॉलिटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी, उन्होंने जवाब देना पड़ेगा कि उथों उनको देना पड़ेगा जवाब कि वो क्यों ऐसा हुई। लेकिन स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन जिस कान लुक, आपको कोई भी आदेश मिले, पालक आप हैं, आप ना भी कर सकते हैं, हाँ भी कर सकते हैं। अगर आपने ना नहीं किया तो जवाबदेही आप हैं, डीजीपी और chief secretary and down the line.
तो एक्शन क्या लिया जाना चाहिए इनके ऊपर?
They have to be dismissed. It's a criminal negligence. They have to be dismissed out of the service. No pensionary, nothing, and it's a criminal negligence. इनके खिलाफ तो केस भी दर्ज होना चाहिए। It's a criminal अब कॉन्स्पिरेसी इंक्वायरी में अगर आ गई तो फिर कॉन्स्पिरेसी, फिर तो एफआईआर दर्ज होगी, क्योंकि अगर कॉन्स्पिरेसी आ गई तो फिर फंस गए। तो आप जवाब दो कि आपने किस कॉन्स्पिरेसी के वजह से आप नहीं आए ड्यूटी पर, और अगर कॉन्स्पिरेसी नहीं है तो वो बच गए। आप बताओ कि तुम इतनी नेग्लिजेंस क्यों दी? क्रिमिनल नेग्लिजेंस तो हुई हुई, और criminal negligence Indian penal code का एक जुर्म है।
मैम, इसमें एक खबर सामने आ रही है कि बीएसएफ ने एक पाकिस्तानी बोट को रिकवर किया है और ये पाकिस्तान प्रधानमंत्री के दौरे के चंद दिनों के बाद ही हुआ है। सतलुज रिवर से ये बोट रिकवर की गई है।
देखिए, अब बॉर्डर, पंजाब एक बहुत सेंसिटिव बॉर्डर स्टेट है, और वो जो जहां वो गए थे हमारे प्रधानमंत्री जी, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव जगह थी। इसका मतलब सारी स्टेट की पुलिस लगी होनी चाहिए थी वहाँ, और भी ज़्यादा प्रोटेक्शन। ये नहीं कि प्रधानमंत्री जी सेंसिटिव जगह नहीं जाते, सारी जगह जाते, लेकिन उतनी सेंसिटिविटी बढ़ाई जाती है, उतना लेवल ऑफ सिक्योरिटी बढ़ाया जाता है, उतनी सीनियर्स की हाजिरी बढ़ाई जाती है ताकि वो और भी कोई चीज़ चूक ना हो जाए। और सबसे ज़्यादा सेंसिटिव स्टेट और साथ में सेंसिटिव प्लेस पे आए और आप सीनियर्स हाजिर नहीं हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, इससे ज़्यादा घटिया नेग्लिजेंस नहीं हो सकती।
अवॉइड किया जा सकता था इस चीज़ को।
बिल्कुल अवॉइड होनी नहीं थी, मैंने कहा अवॉइड क्या होनी नहीं थी, और अगर होती तो पकड़े जाते। अगर कोई साजिश करता तो वो आदमी जुर्मी पकड़ा जाता, डिटेक्ट हो जाता। और मुझे जो न्यूज़पेपर्स कह रहा है कि ऐसी इंफॉर्मेशन थी, तो वो इंफॉर्मेशन क्या थी, आपने फिर क्या प्रोटेक्शन दी? अगर आपके पास सस्पेशन थी कि हो सकता है, तो फिर आपने क्या किया? That means you are absent कि होने दो, दैट मीन्स होने दो, उबलने दो, पटाखा बजने दो। अरे पटाखा नहीं, ये देश का पटाखा बजना था। सारी दुनिया में हमारी निंदा होनी थी कि भारतवर्ष जो आज इकोनॉमिक पावर बनता जा रहा है, आज अपनी प्रधानमंत्री की रक्षा नहीं कर सकता। और वही पंजाब जो कि फुल ऑफ एनर्जी है, फुल ऑफ सैक्रिफाइस है, फुल ऑफ गिविंग है, फुल ऑफ फिलैंथ्रोपी है, फुल ऑफ दूसरे के भला करने वाला है, भक्ति करने वाला है, गुरु लंगर से लंगर लगाता है, गुरु दे से डरता है। ये हमारी शिक्षा है।